हेलो गाइस, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए combo video जो कि हम बनाएँगे खड़े चावल की सौंधी खीर और साथ में बनाएँगे मसाला पूड़ी। दोनों का टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है, मीठे के साथ थोड़ा सा तीखा।
बहुत ही
तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले हम खीर बनाएँगे तो उसकी तैयारी कर लेंगे। यहाँ से तीन से चार टेबल स्पून ले लेना है चावल। तो खीर के लिए आप कोई सा भी चावल ले सकते हैं, आप बासमती का टुकड़ा ले सकते हैं या साबुत बासमती ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बासमती का टुकड़ा लिया क्योंकि पकने के बाद थोड़े से खड़े हो जाते हैं चावल तो अच्छे से मैंने दो से तीन पानी से धुल लिया था और इस तरह से जाली पर रख दी ताकि सारा पानी छन जाए। तो अब इसे मैं भूनना है। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने अभी अभी घी निकाली है, देसी घी। तो इसे तीन से चार टेबल स्पून ले लेंगे। घी को हल्का सा गर्म करके इसमें ऐड कर देंगे चावल और मीडियम फ्लेम पे हमें अच्छे से चावलों को भून लेना है जब तक कि इसमें अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और हल्का सा इसका चावल का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो ये देखिए तीन से चार मिनट के लिए मैंने अच्छे से इसे भून लिया, थोड़ा सा इसका कलर भी चेंज हो गया और बहुत अच्छे से इसमें खुशबू आने लगी। चावल जब भुन जाते हैं बहुत अच्छे से उसमें सौंधेपन की खुशबू आने लगती है, इसकी खीर बहुत अच्छी लगती है। तो अब इसमें ऐड कर देंगे एक लीटर फुल फैट milk, गाढ़ा वाला दूध है ये, आप चाहें तो लेफ्ट ओवर milk का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध में एक अच्छा सा उबाल आने तक हमें इसे अच्छे से पका लेना है। और कुछ धागे मैंने डाल दिए थे केसर के, optional आप चाहे तो डालें या फिर स्किप कर दें। तो इस खीर को बहुत ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत नहीं होती है, आप छोड़ दें, अपना दूसरा काम भी करते रहें। चावल नीचे से पकड़ते नहीं क्योंकि ये साबुत चावल है। तो ये देखिए खीर का कलर चेंज हो गया, बहुत अच्छे से दूध बॉयल हो चुका है, बहुत अच्छे से गाढ़ा भी हो चुका है दूध। और ये देखिए बहुत अच्छे से इसमें मलाई भी आ चुकी है और चावल भी हमारे गल चुके हैं। चावल अच्छे से गल चुके हैं पर एक जैसे नहीं हुए हैं। दूध और चावल बस एक में मिल जाने चाहिए, बहुत ही गाढ़े हो जाने चाहिए। तो थोड़ी देर के लिए हम इन्हें और पकाएंगे। तो फ्लेम को मीडियम रखना है। थोड़ी थोड़ी देर पे हमें इस तरह से चम्मच को चलाते रहना है। तो ये देखिए थोड़ी देर के लिए मैंने इसे और पकाया। अब चावल को हम थोड़ा सा इसे दबा देंगे। तो ये देखिए इस तरह से चम्मच की मदद से साइड से मैं चावल को इस तरह से दबा दे रही हूँ ताकि चावल थोड़े से फूट जाए, दूध में थोड़ा सा गाढ़ापन आ जाए और हमारी जो खीर है वो बहुत ही थिक और गाढ़ी गाढ़ी सी हो जाए। तो थोड़ा सा इसे इस तरह से मैश कर देना है। तो ये देखिए इस तरह से साइड साइड से आपने इसको इस तरह से चावलों को मैश कर देना है। ये खीर बनाना बहुत ही आसान है क्योंकि इसमें चावल साबुत होते हैं तो नीचे पकड़ने का भी डर नहीं रहता है। जो पिसे हुए चावल रहते हैं उसमें नीचे पकड़ने का डर रहता है, बहुत ज़्यादा उसमें तवज्जो की ज़रूरत होती है। इस खीर में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। इसकी थिकनेस और बढ़ाने के लिए इसमें ऐड करेंगे तीन से चार टेबल स्पून नारियल का बुरादा यानी कि कोकोनट फ्लेक्स।
तो नारियल का बुरादा डालते ही खीर बहुत ज़्यादा ठीक हो जाएगी। तो ये देखिए आप इसका कमाल। और नारियल का बुरादा डालने के बाद अच्छे से चला देना है, वरना वो गुठली बन जाती है। तो ये देखिए कितनी अच्छी, कितनी थिक और बहुत ही गाढ़ी हमारी खीर बन के तैयार हो चुकी है। जितनी गाढ़ी हो चुकी सबसे लास्ट में इसमें ऐड करेंगे चीनी। और यहाँ पे एक कटोरी चीनी ले ली और आधी चीनी हम डालेंगे, आधी बाद में डालेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा। कप से नापें तो तकरीबन ये आधा कप चीनी है। आप अपने हिसाब से चीनी ऐड कर सकते हैं, आप मीठा खाते हो या फीका खाते हो। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा थिक हमारी खीर बन के तैयार हो चुकी है। सबसे लास्ट में इसमें ऐड करेंगे kevra एसेंस। तो बस बिल्कुल तीन से चार ड्रॉप ऐड करेंगे, ज़्यादा हो जाएगा तो टेस्ट बिल्कुल ही ख़राब कर देगा। तो kevra water बहुत ही संभल के आपको डालना है, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये रही kevra एसेंस जो मैंने ऐड किया, बहुत ही अच्छा फ्लेवर इससे होता है और इसका टेस्ट और इस खुशबू बिल्कुल नेक्स्ट लेवल की हो जाती है। अगर आप छोटी इलायची का पाउडर ऐड करना चाहें तो ऐड कर सकते हैं। और खीर हमारी बन के तैयार हो चुकी है। सबसे लास्ट में ऐड करेंगे तड़का। तो यहाँ पे ले लिया तड़का पैन और दो से तीन टेबल स्पून ले लिया इसमें देसी घी और सारे ड्राई फ्रूट्स को मैंने इस तरह से कट कर लिए और थोड़ा सा क्रंची हो जाने तक हमें इसे सेक लेना है। ऐड कर दिए थोड़े से मखाने भी। तो नट्स को बहुत ज़्यादा भूनना या जलाना नहीं है, बस हमें इसे थोड़ा सा क्रंची कर लेना है। दो मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, फिर हम ऐड कर देंगे, फिर ऐड कर देंगे खीर में। इस तरह से क्रंची करके और लास्ट में ऐड करने से नट्स का फ्लेवर बहुत ही क्रंची हो जाता है। जब आप खीर खाते हैं, बाइट आती है नट्स की तो बहुत ही क्रंची लगता है। तो इस तरह से ज़रूर ऐड कीजिए, या फिर आपको इस तरह से नहीं ऐड करना है तो आप खीर के साथ में ही ऐड कर दीजिए। तो ये देखिए फाइनली हमारी खीर बन के तैयार हो चुकी है। कितनी थिक, कितनी गाढ़ी और टेस्ट भी बिल्कुल हटके है। बहुत ही सौंधापन इस खीर में रहता है, बहुत ही अलग टेस्ट होता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो खीर हमारी बन के तैयार हो चुकी है। अब इसके साथ बनाएंगे हम masalapuri। तो इसके लिए हम आधी कटोरी उड़द की दाल है ये, बिना छिलकों वाली। तो इसे हम धुलेंगे नहीं, इस तरह से कपड़े से पोंछ देंगे। इसका डस्ट हमें साफ़ कर लेना है। और ले लिया एक पैन और इसे भी हम भून लेंगे। चार से पाँच मिनट के लिए हमें मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। थोड़ा सा इसे सौंधापन कर लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से भून चुकी है और बहुत अच्छी इसमें खुशबू आने लगी है और हल्का सा इसका कलर भी चेंज हो जाता है। अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून धनिया, साबुत धनिया है ये, और साबुत सूखी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए, जितना आप कम ज़्यादा खाते हो उस हिसाब से ऐड कर लीजिए। सारे मसालों को हमें हल्का सा भून लेना है, बस इसे गर्म कर लेना है। और वन टीस्पून इसमें ऐड करेंगे साबुत ज़ीरा और हाफ टी स्पून इसमें ऐड करेंगे सौंफ। तो मसाले कम ज़्यादा हो जाएं तो कोई मसला नहीं है, इसलिए मैंने चम्मच के बजाय हाथों से ही ऐड कर दिया। सारे मसालों को हमें अच्छे से भून लेना है। यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया था क्योंकि पैन अच्छे से गर्म हो चुका था। और इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून कसूरी मेथी। अगर आपके पास फ्रेश मेथी है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। हल्का सा उसे तेल में भून कर फिर आप डायरेक्ट आप आटे में ऐड कर दीजिए।
तो दो मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे ऐसे ही और सारे मसाले अच्छे से गर्म हो जाएँगे, इनकी खुशबू बहुत अच्छे से एक्टिव हो जाएगी। तो ये देखिए इस तरह से मसाला मैं बना के रखती हूँ, कभी भी मसाला पूड़ी खाने का मन कर रहा है तो फटाफट से आप मसाला पूड़ी बना सकें। तो ये देखिए मसाले ठंडे हो चुके हैं। अब इनका हमें फटाफट से पाउडर बना लेना है। तो ये देखिए हमारा पाउडर बन के रेडी हो चुका है। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है, मैं आपसे बयान नहीं कर सकती। आप बनाएँगे फिर आप एहसास करेंगे। तो यहाँ पे ले लिया गेहूँ का आटा। चार से छः टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे देसी घी, या फिर आप ऑयल भी ले सकते हैं, या फिर आधा घी और आधा तेल भी आप ऐड कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे नमक और पिंच ऑफ़ ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर। हाफ़ टी स्पून इसमें ऐड करेंगे अजवाइन, इस तरह से क्रश करके। बहुत अच्छा से इससे फ्लेवर आ जाता है। और अब इसमें ऐड करेंगे पिसे हुए मसाले। तो मसाले आप कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है कि मैंने पूरे मसाले ऐड कर लिए थे। थोड़ा सा ऐड कर देंगे धनिया की पत्ती और कुटी हुई लाल मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे। optional अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं बनाना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। तो आटे को बाइंड करके देखा, घी थोड़ा सा कम लग रही थी तो थोड़ा सा इसमें और ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए मसाला मैंने और ऐड कर दिया, सारे मसाले मैंने इसमें ऐड कर लिए थे। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए हमें इसका सख्त सा डो लगा लेना है। तो पानी बहुत ज़्यादा आपने नहीं ऐड करना है, पानी कम आपने ऐड करना है, बाइंड ज़्यादा करना है। तो बहुत ज़्यादा इसे नीड नहीं करना, बस हमें रफली बाइंड कर लेना है। तो ये देखिए डो को मैं मैंने रफली बाइंड कर दिया है। बहुत ज़्यादा इसे गूंधा नहीं है, बहुत ज़्यादा पंच नहीं लगाए हैं, बस इसे रफली बाइंड कर लेना है। और ना बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करना है, हमें सख्त सा आटा और इसका तैयार करना है, सख्त सा डो लगाना है। तो ऊपर से थोड़ा सा ऐड कर देंगे तेल या फिर घी। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसका रोल बना लिया और सख्त सा आटा मसाला पूड़ी के लिए हमारा बन के तैयार हो चुका है। तो ये देखिए कितना रफ़ है, मैंने इसे बिल्कुल भी नहीं नीट किया है। अगर नीट करेंगे या फिर आप रेस्ट देंगे तो आटे में थोड़ा सा मॉइस्चर आ जाता है क्योंकि आटा ढलने लगता है। तो पूड़ियाँ थोड़ी सी हमारी लूज़ बनती हैं, उतनी क्रंची नहीं होती, कुरकुरी नहीं होती। तो मैं इसकी छोटे साइज़ की बॉल बना लूँगी। तो मैंने बिल्कुल भी आटे को रेस्ट नहीं दिया, रेस्ट के लिए नहीं रखा है और फ़ौरन इसकी इस तरह से पूड़ियाँ बनाने लगी। तो आपने ड्राई फ्लावर का भी इस्तेमाल नहीं करना, सूखे आटे का इस्तेमाल नहीं करना, इस तरह से तेल का इस्तेमाल करना है। गरम गरम तेल में डीप करके और इस तरह से बेल लेना है और इसे फ्राई कर लेना है। यहाँ पे मैंने फ्लेम को बिल्कुल हाई रखा है। हाई फ्लेम पे पूड़ियों को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए कितने गुब्बारे जैसे फूली फूली हमारी पूड़ियाँ बन के तैयार हो चुकी हैं। तो इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मीठे के साथ थोड़ा सा तीखा।
मेरी फैमिली को तो बहुत पसंद आती है इस तरह से खीर और पूड़ी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही अलग फ्लेवर का होता है। तो इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा सौंधे chawal ki kheer और साथ में मसाला पूड़ी। तो जब भी वीकेंड में कुछ अच्छा सा ट्राई करना चाहें खाने में तो ये recipe आप ट्राई कर सकते हैं।